हेलो फ्रेंड्स तो काई आज के इस वीडियो में आपसे भी का स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं बजट लैप्टॉप्स के बारे में तो यह जो बजट कैटेगरी होने वाली है वह अंडर दी प्राइस टाइक आपको एक हजार और पीस कभी एक्स्टा पे करना पड़े अगर आपको लैप्टॉप लेने के सोच रहे हो आपको प्राइस बहुत ही ज्यादा कॉम्पैक्ट रखना है यानि कि पचीस हजार के नीचे ही आपको चाहिए तो यह वीडियो आपके लिए काफी जदा बैनेफीशरी होने वाला है सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर एसूस वीवो बूग 14 की बात करना चाहूंगा जहाँ पर आपको एक 14 इंचिस का फुल एच्टी प्लस का एक कॉम्पैक्ट डिस्प्ले देखने को मिलता है आला कि यहाँ पर आपको फुल एच्टी प्लस का रिजलोशन है तो यह मुझे इस डिवाइस का काफी बड़ा प्लस पॉइंट लगता है क्योंकि 25,000 में फॉल एच्टी प्लस आपको रेरली देखने को मिलेगा साथ ही में इसमें आपको जो प्रसेसर देखने को मिलता है वह एमडी का डियॉल को 3050 यू का चिपसेट है जो कि बहुत ज़दा एफिशन्ट है आपके जो डेली आपको इसमें डिजाइन लाइनप देखने को मिलती है जो कि बहुत ज़दा एलिगन भी लगती है साथ ही मैं बात करना चाहूंगा राम और स्टोरेज के बारे में तो आपको 4GB के राम मिल जाएगी और 1 TV की हाड ड्राइव तो यह काफी ज़दा एक अच्छा है कि आपको राम और स्टोरेज में काफी ज़दा बढ़िया देखने को मिल रही है विंडोस 10 का सपोर्ड ने दो सेल की बैटरी है और आपको सभी तरह के पोर्स देखने को मिल रहे और मुझे यह लैपटाप 25,000 के प्राइस टाइक में काफी ज़दा अच्छा लगा इसकी जो आपको काफी ज़दा अच्छे लैप्टॉप्स प्रोवाइट कर रही है वैल्यू फर मुनिया पर प्रोड़क्ट देखने को मिलता है तो अगर मैं इसके स्पेसिफिकेशन की बात करता हूं कॉन्फिगरेशन की तो बहुती ज़दा अच्छे है आपर आपको 14 इंचिस की एच्टी प्लस की काफी बढ़िया डिस्पली देखने को मिल रहे है चाहाप अपको क्वालिटी काफी ज़दा अच्छी देखने को मिलेगी टॉप नॉच्वालिटी होगी डिजाइन और इसकी जो पूरी बॉड़ी है उसकी भी साथी में बात करना चाहूंगा इसके प्र प्रफॉर्मंस भी अगर चाहती हो तो आप यहाँ पर जो लैप्टाप को पुश कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर एक एडवांटेज आपको देखने को मिलता है स्टोरेज काटेगरी में जहाँ पर आपको एससदी का सपोर्ट है तो यहाँ पर आपको 256 जपी की SSD देखने को म मिलती है और यहाँ पर आपको कोई भी अप्ग्रेडेशन का उप्शन नहीं मिलता बट मुझे लगता है कि 25,000 की प्राइस टाइक में यही बहुत जादा हो गया जो हमें अविटा नहीं आपर जो प्रोवाइट किया है Windows 10 जैन्यून सभी लाप्टाप से में मिल जाएगा साथी में आप आपको डीसन सभी तरह के पोर्ट देखने को मिलते हैं वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ओल पर सिलेक जरूर कीजिएगा ताकि जो भी नए वीडियोस है वो सभी आपको जल्दी से जल्दी मिले तो जो हमारा अगला और 25,000 के नीचे देखने को मिले का आने वाले समय में लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर शेक आउट कर सकते हो वैसे इसका अगर स्पेसिफिकेशन की बात करते तो यहां पर आपको 15.6 इंचिस की बहुत ही बड़ी डिस्प्ले मिल गई तो अब यहां पर आप थोड़ आपको एमडी का एसिक्स चिपसेट मिलता है जो कि मैं ऐस सच पावरफुल तो नहीं कहूंगा जादा करके बट हां ठीक है आपको जो डेली टास्क है वो तो एजीली हो जाएगा आपका जो परपोस होता है 25,000 के वो तो एजीली हैंडल हो सकता है क्योंकि 25,000 में आप यह तो नहीं सोच सकते कि आपको गेमिंग करनी है क्योंकि 25,000 के बहुत ही ज्यादा लिमिटेड जो आपको है पर कंडिशन देखने को मिलती है तो लिमिटेड सिस्टूइशन में आपको जो इस ऐसे डिवाइस को हैंडल करना पड़ता है 4G के राम है वन टीबी की हाड जाकर चेकाउट कीजिगा और बहुत सारी डिल्स में डिस्क्रिप्शन में दे चुका हो तो अब वह भी जाकर चेकाउट कर सकते हो अगर आप कोई भी प्लाइन कर रहे है क्योंकि आने वाले समय में अमेजन के काफी बढ़िया सेल्स भी आने वाली है तो फाइनली हम आ च डिस्प्लेय कॉंपाक सा लैप्टॉप है इन फैक्ट काफी ज़्दा छोटा लैप्टॉप में कहूंगा इन कंपार्जन टू अधर लैप्टॉप और काफी ज़्यदा अच्छा है अगर आपको इसको ट्रैवलिंग में भी कही बर भी लेके जा सकते हो साती में आपको जो बढ़िया परफोर्मेंस देगा और इसमें आपको जो 610 के ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं तो वो भी काफी ज़्यदा अच्छे और एफिशेंट है और इसी के साथ आगे बात करते हैं तो यहां पर मैं बात करना चाहूंगा रैम और स्टोरेज की तो यहां पर आपको जी बीकरा मिल जाएगी वन टीवी की हाट ड्राइब है साथ ही में इसमें आपको विंडोस टेंड का सबोर्ट देखने को मिलता है सभी तरह के पोर्ट से दो सेल की बाटरी है जो कि आपको इसी है पर जो अच्छा इसा बैटर बैक पर प्रोइड करेगी साथी में इस अत्री यर्ज की वारंटी के पिरियाड के अंदर है तो आपको ऐसी कोई दिक्कत ने आएगे काफी जादा जो आप सेफ फील करोगे तो यही एक इसका मुझे प्लस पॉइंट लगता है औरहल सभी लैप्टॉप्स काफी जादा बढ़िया है अब यह आपके नीर्स और के हुआ